आज मैं बनाने जा रही हूं इस्टावेरी तूरण की पट्टे 14 चैन लेनी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नाँ दस ग्यारा बारा तेरा चैन दस ग्यारा बारा तेरा चैन ग्यारा 14 फंदे हो गया है तेरा एक चैन पंदर 14 हो गया है अब हर फंदे में डबल कुरुसिया लेकर एक पंदर नी क्या हुना है 9 6 क्या हुना तर जाओ, प्राओ, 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 तर उसाग् बाप पर बहुब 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 ग्यारव बारव तेरा चाहँ इसको आप जैसे डबल भी करना चाहो डबल लकीरी एक और एक बारा ऐसे ही जैसे हमने बनाया है इसके उपर भी वैसे ही बनाई आप आप लोग अगर दो बारडर दो बनाना चाहते हम इधर से मैं एक पर ही श्ट्रॉबेरी बनाना सुरू करूंगी अभी दो चैन खेट लिये हैं अब यह दूसरा लाइन हम सुरू कर दिये हैं तो चैन पांचा यह दूसरा लोग जये हम इस ही हैं एक तो हो तीन चाहर पांच साथ आठ एक और बनानी होगे अब मैं रेट कलर लगा रही हैं स्ट्रॉबरी बनाने के लिए जैसे हम एक लाइन यह बनाएं दूसरी लाइन भी आप लोग बना सकते हो इसके उपर इस्ट्रावेरी आप बना सकते हो हमने एक ही लगी लाइन पर इस्ट्रावेरी बनाना सुभू कर दी हैं अब इस्ट्रावेर के छब मुझे फंदा और बनानी हैं एक दो हो गए हैं तीसरा फंदा एक चौथा चायन को थोड़ा खींच के ऐसे बनाना होगा आप लोगें को दो चार पाच एक छाइब खेर वही बढ़ए थान यहां से अभी बनाना है पंदा कि यहां से फिर वही जैसे इधर आपनाएं हैं वैसे इधर बनाएंगे बहुत असान है इस टोबेल बिनाना बनने के बाद बहुत सुन्दर लगती है एक, दो, तीन, चार, पांच, एक लास्ट बजाएं साथ एक, दो, यहां से यही हुआ इधर बिनते चले जाएं इसे ही साथ भंदे बनाती हैं चले जाएं अरेट तक यहां की अप्रें लाएंगे झाल वाल अब यहां से उसके बगल रेट के ऊपर एक दम जैस्ट एक फंदा ऐसे जैसे हमने डबल कुरुसिया करके यहां से रेट के पास से इतना निकाला है एक बार एक फंदा पर निकाल के ऐसे कुरुसों निकाल लेना फिर इसको दो फंदे को यहीं कुरुस में रहने देना फिर दूसरी बार उसके ऊपर फिर दो निकालना फिर इसको रहन देना आइसे फिर दो निकालना है फिर दो निकालना है फिर दो रहन देना कुरुचियां फिर वैसे ही दो इसमे आइसे काके यहां से निकाल के फिर निकाल लिए हम दो भंदा करके अब धीरे से सारा को एक में निकाल लो इसे गच लो फिर उसके बाद हुआइट से आगे भंदा विनते जाना है आगे है आगे पिर आगे है आगे प्रतिका निकालना है अब देखिए इस्ट्रोबेरी बनके तयार हो गई है अब जैसे इसको और बनाना है जैसे दो लकी फंदे को दो लाइन और बना ले फिर उसके उपर यही बर्पत से इस्ट्रोबेरी बनाना शुरू करें आपको अब जैसे दो लाइन इसके उपर दो लाइन ऐसे ही प्लेन बनानी होगी वाइल से अब फिर उसके उपर यही इस्ट्रोबेरी बनाना होगा अब ही मैं बना के आपको दिखा रही हूं अब देखिए पत्टी बनके तयार हो गई है अब नाने जा रही हूं पत्टी के बाडर अब बनाने जा रही हूं उवल पत्टी के लीज़ी हूं अब देखिए वाइन जा रही हूं के लाइन के बनाने जाने फट्यब के रही हूं थिरी थिरी फंदा का बाडर बनाएंगे डबल कुरुसिया लेकर बनाना है हर एक फंदे में तीन बार बनाएंगे तो यह फूल निकलेगा है फूल बन गया डबल कुरुसिया लेकर हर फंदे में तीन बार तीन बार ऐसे बनाना होगा ऐसे फूल बनके आएगा बाडर में अभी मैं आपको पूरा है तोरन के पटी में बाडर बना के दिखा रहे हूं देखिए बाडर बनके तयार हो गया है यह हमारी स्टोबेरी की तोरन के पटी कैसी आपको लगी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सस्क्राइब जरूर कर देना आप कोमेंट करके हमें बताना की हमारी स्टोबेरी पटी की आपको कैसी लगी है धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए आपको का याल्दी ह Η आपको कर वाद ही लगी हो भीरिवेरी की आपको यह हुआ है